नमस्कार, आज का हमारा विषय है नाटक के तत्व। यह वीडियो आप क्यों देखें, इससे आप क्या पाएंगे। यह स्कूली तथा कॉलेज के शिक्षा में इस नाटक के तत्वों का विशेष प्रयोग किया जाता है। बच्चे यहाँ पर कंफ्यूजन होते हैं, उनको जो है कुछ समझ में नहीं आता नाटक के तत्व क्या होता है, क्योंकि वो केवल नाटक पढ़ते हैं। तो इसमें आप नाटक के सभी तत्वों से परिचय कर पाएंगे, उन्हें समझ पाएंगे कि उसमें नाटक में क्या विशेषता होती है, किन बिंदुओं पर यह कार्य करता है, लिखा जाता है। और इसको समझने के बाद आप, मुझे विश्वास है कि आप किसी भी नाटक को लिखने की क्षमता का विकास स्वयं में कर सकते हैं। तो आइए आज का जो विषय है नाटक के तत्व समझते हैं। नाटक किसे कहते हैं? नाटक जो है नट धातु से बना है। नट अर्थात आपने अपने गली मोहल्लों में देखा होगा कुछ नट जो एक रस्सियों पे चलना और तरह तरह के करतब करना, तो वो सब जो कार्य करते हैं वो नट जाति कहलाते हैं, नट के नट लोग कहलाते हैं। तो उन्हीं नट, उसी शब्द से नाटक का ये शब्द लिया गया है। तो नाटक में भाव भंगिमा, नट अपने भाव भंगिमाओं के द्वारा दूसरे का मनोरंजन करते हैं, कुछ ज्ञान और उद्देश्य को अपने समाज में फैलाते हैं। तो नाटक का मुख्य उद्देश्य यही होता है। अब नाटक के तत्व मुख्य माने गए हैं सात। पहला कथावस्तु, पात्र का चरित्र चित्रण, संवाद, देशकाल वातावरण, भाषा शैली, अभिनेता और उद्देश्य। अब हम विस्तार से समझेंगे इसमें क्या चीज़ होता है। तो कथावस्तु, कथावस्तु में तीन अहम जो है वो होता है। कथावस्तु किसी भी नाटक का प्राण होता है, मूल होता है। इसमें प्रख्यात यानी कि इतिहास से संदर्भित जो कथाएं हैं उसका समाहित होता है, उस पर आधारित होता है, या फिर उत्पाद्य यानी कि आपकी कल्पना के द्वारा जो नाटक लिखा गया है वह उत्पाद्य होता है। और मिश्र प्रख्यात अर्थात प्रख्यात और उत्पाद्य अर्थात इतिहास और आपकी कल्पना, इन दोनों का जो समावेश होता है, मिश्रित होता है, वह जो है मिश्र प्रख्यात के अंतर्गत आता है। अब अपना दूसरा बिंदु है पात्र का चरित्र चित्रण। अब प्रत्येक किसी भी नाटक, कहानी, किसी में भी जो है बिना मनुष्य के, बिना जो है पात्र के ये संभव नहीं है, क्योंकि पात्र अभिनय करने के लिए होने चाहिए। ठीक है, तो इसमें पात्र का चरित्र चित्रण होना चाहिए। पात्र कई प्रकार के होते हैं, मुख्य पात्र होते हैं, गौण पात्र होते हैं। मुख्य पात्र वह होता है जो उस नाटक का, उस फिल्म का, उस कहानी का मेन नायक होता है, यानी कि अभिनेता होता है। और गौण पात्र वो होते हैं जो समय समय पर आकर लोगों का रुचि करते हैं, ज्ञान ज्ञान बढ़ाते हैं, उनको हास्य करते हैं, यानी कि इस कहानी को जो है आगे गति देने के लिए गौण पात्र उपस्थित होते हैं। जैसे आप कोई फिल्म देखते हैं तो उसमें एकाएक कोई कॉमेडी का सीन आ जाता है, कभी कोई फिल्म का जो है गाना आ जाता है, तो ये सब क्या है, गौण पात्र जो है आके उसमें उस कहानी को मुख्य जो कहानी है, धारा है, उसको निरंतर गतिशीलता प्रदान करते हैं। तो गौण पात्र और मुख्य पात्र दो पात्र जो है होते हैं। और पात्र किस प्रकार के होने चाहिए? पात्र जो है हमारे ऐसे होने चाहिए जो समाज के लिए आदर्श हों, आदर्श प्रस्तुत करें। जो है कोई कुलीन या इस तरीके का कोई व्यक्ति नहीं होना चाहिए, यह विशेष ध्यान रखा जाता है। अब संवाद, संवाद तीसरा शैली, तीसरा जो है बिंदु है। तो संवाद क्या है? संवाद मैं जैसे आपसे कर रहा हूँ तो ये हमारी और आपके बीच की संवाद है। तो इसी प्रकार नाटक या कहानी में पात्र आपस में संवाद करते हैं, तो वह संवाद शैली यहाँ पर इस बिंदु के अंतर्गत आती है। चौथा अपना है देशकाल वातावरण। अब ये जो कथा वस्तु आपने लिया है, ठीक है, तो आपने मान लो कथा वस्तु आपकी जो है नाटक लिखा है आपने इतिहास, तो आपके जो पूरे इतिहास का जो इसमें कोई सीन ले रहे हैं, मान लो महाराणा प्रताप का आप ले रहे हैं, तो इसमें वातावरण ऐसा प्रस्तुत करना चाहिए, दृश्य ऐसे प्रस्तुत करने चाहिए जो दर्शकों को यह लगे कि हाँ मैं महाराणा प्रताप के काल में और उनको सजीव देख रहा हूँ। ऐसा नहीं कि आपने जो है इतिहास का कोई टॉपिक ले लिया महाराणा प्रताप का और आप दिखा रहे हैं अभी आधुनिक कोई दृश्य, तो यहाँ पर लोगों के बीच आप तारतम्यता स्थापित नहीं कर पाएंगे। तो यह देश काल वातावरण इसलिए होता है ताकि जो है ये कथा वस्तु को एक क्या कहते हैं चित्र के रूप में प्रस्तुत कर सके। अब भाषा शैली, भाषा शैली का इस नाटक के तत्वों में विशेष योगदान होता है, क्योंकि भाषा शैली ही आपके नाटक का मूल जो है उसकी सफलता होती है इसमें। अब जैसे आपने कोई इतिहास का या कोई भी ऐसा जो है नाटक का टॉपिक चुना, अब उसमें भाषा शैली आप अब संस्कृत का कोई जो है नाटक दिखाना चाह रहे हैं और उसमें संस्कृत के जगह आपने गांव की भाषा का प्रयोग किया, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कितनी भिन्नता होगी। लोग आपके जो है नाटक को देखना पसंद नहीं करेंगे। अगर आप ग्रामीण जीवन पर कोई नाटक लिख रहे हैं या बना रहे हैं तो उसमें ग्रामीण क्षेत्रों की जो बोलियां होती है उनका ही प्रयोग किया जाना चाहिए। अर्थात इतने कठिन शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए ग्रामीण जीवन के नाटक पर जो लोगों को अरुचि कर लगे, यानी कि उसमें रुचि ना दिखाएं।
अभिनेता, अभिनेता भी नाटक के कथा वस्तु के अनुसार होना चाहिए। अब जैसे ग्रामीण जीवन पर आप जो है कोई नाटक बना रहे हैं तो आपका अभिनेता भी ग्रामीण जीवन का कोई होना चाहिए, यानी कि कोई किसान हो, कोई मजदूर हो, तो इसके जो अभिनेता होंगे यानी कि मतलब जो हीरो होंगे तो वो आपके उसी कथावस्तु के अनुरूप होंगे। अब कहानी का उद्देश्य, किसी भी कहानी या किसी भी साहित्य का कोई उद्देश्य होता है, उसकी रचना के पीछे कोई ना कोई निहित उद्देश्य होता है। जैसे आज़ादी के समय कई सारी रचनाएँ लिखी गई थी, उनका क्या उद्देश्य था? उनका उद्देश्य केवल था अपनी जनता को जागृत करना, वास्तविकता से परिचय कराना। तो उन उस समय की जो परिस्थितियाँ थी उसके अनुरूप यह उद्देश्य को रखते हुए पूरे नाटक की, कहानी की अथवा कविता की रचना की गई थी। तो ठीक इसी प्रकार सभी साहित्य किसी न किसी उद्देश्य के लिए लिखे जाते हैं। यह उद्देश्य मनोरंजन भी हो सकता है। तो आपका मनोरंजन का उद्देश्य है तो पूरे नाटक में आपको मनोरंजन ही करना है, ना कि उसमें शिक्षा कोई देनी है। ठीक है, तो हमारा ये नाटक का तत्व थे। आशा है आपको समझ में आ गया होगा। और कोई विशेष आपको जानकारी चाहिए तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, हम आपको बता देंगे।